जय हिंद दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Tulsidas का jivan parichay, जो वेरी इंपॉर्टेंट है, हर एक बोर्ड में रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, हर एक बोर्ड में आता जरूर है। तो दोस्तों वीडियो को लंबा ना करते हुए, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और चैनल और वीडियो को लाइक कर दीजिए। कहते हैं ना कि सूरदास तुलसी बिहारी इनसे बोर्ड परीक्षा हारी, तो इनसे तो बोर्ड परीक्षा हार चुकी है। तो Tulsidas का jivan parichay एक ना एक बार पूछा ही जाता है और इनकी रचना है जो वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको अगर hindi ki taiyari किस प्रकार से करनी चाहिए तो मैंने उसका वीडियो link डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें भी मैं डाल दूंगा जो आपके लिए हेल्पफुल होंगे आपके बोर्ड परीक्षा के लिए, ठीक है। और ये है थोड़ा लंबा लेकिन आपको बहुत छोटा लगेगा जब आप याद कर लेंगे। जब आप वहाँ जाएंगे दोस्तों बोर्ड एग्जाम देने तो वहाँ की जो कॉपी होगी भरने में बहुत मुश्किल होगी, तो इससे अगर आप याद कर लेंगे तो इससे तो आधी कॉपी भर जाएगी, आपका नंबर भी अच्छा होगा। 3 नंबर का आता है दोस्तों, 3 में 3 एग्जामिनर देगा, आपका नंबर काटने में वो पछताएगा। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए शुरू करते हैं। तो है हमारा स्वतः सुखाय कविता करने वाले Tulsidas जी ने राम नाम की पवित्र गंगा को जन जन तक पहुंचाया। Tulsidas के संबंध में यह दोहा प्रसिद्ध है। कौन सा दोहा? तो यह है 1554 विषय 1554 विषय कालिंदी के तीर श्रवण शुक्ल सप्तमी तुलसी धरो शरीर। यानी 1554 यानी इस प्रकार गोस्वामी जी का जन्म यानी तुलसी दास जी का जन्म संवत 1554 ईस्वी में बताया गया है। Tulsidas का जन्म स्थान बांदा जिले के राजापुर नामक ग्राम में माना जाता है। यानी जन्म स्थान बांदा जिले, यानी बांदा जिले के जिला हमारा, जिला के हमारा बांदा और गांव क्या है राजापुर, यानी बांदा जिले के राजापुर नामक ग्राम में माना जाता है। अगर आप दोस्तों इमेजिंग करेंगे तो आप अच्छे तरीके से कुछ दिन तक याद रहेगा, गारंटी देता हूँ 99% दोस्तों। अगर आप इस इमेज से याद करें अच्छे से याद हो जाएगा। फिर बाद में आप अगर भूल जाएंगे, अगर आप इस तरह रट्टा मार के याद करेंगे तो इसे समझ समझ के याद करो, काफ़ी बेहतर है। फिर कुछ लोग इनका जन्म स्थान सोरो जिला एटा में भी मानते हैं, यानी सोरा जिला है सोरो और एटा गांव में मानते हैं। Tulsidas के पिता का नाम आत्माराम, इनके पिता का क्या नाम था दोस्तों? आत्माराम, और माता का क्या नाम था? हुलसी था। इनके विषय में यह कहा जाता है कि गोस्वामी जी अशुभ नक्षत्र में पैदा हुए थे। Tulsidas जी ने, गोस्वामी जी यानी Tulsidas जी अशुभ नक्षत्र में पैदा हुए थे। तो बचपन में इनके माता पिता का देहांत हो गया। क्या देहांत हो जाने से इनका पालन पोषण किसने किया? तो नरहर बाबा नरहर दास जी ने किया, बाबा नरहर दास जी ने, ठीक है। तो राम की कथा, तो दोस्तों इन्हीं राम की कथा तुलसी ने अपने गुरु जी से सुनी और काशी में वेद शास्त्रों का अध्ययन किया। विद्या अध्ययन के बाद गोस्वामी जी का विवाह दीन बंधु पाठक की एकमात्र पुत्री रत्नावली से हुई। यानी इनकी पत्नी का क्या नाम है? रत्नावली। इनके साथ एकमात्र पुत्री थी रत्नावली, इनके साथ शादी हुई, विवाह हुई। गोस्वामी जी अपनी पत्नी से अगाध प्रेम करते थे, मतलब बहुत अत्यंत प्रेम करते थे और इसके प्रेम में सब कुछ भूल गए थे। एक बार रत्नावली मायके चली गई तो आधी रात को नदी पार करके गोस्वामी जी ससुराल पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए दोस्तों? ससुराल। रत्नावली ने इस ममता की निंदा की और फटकारा और फिर क्या कहा, लाज न आवत आपको दौरे आयो साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहो मैं नाथ। दोस्तों इसका आप भी जानते हो कि क्या आपका अर्थ क्या होगा। तो लाज ना आवत आपको, यानी लाज आपको लाज नहीं आती है, दौरे आयो साथ यानी दौड़ते चले आए, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहूँ मैं नाथ, यानी मैं इस प्रेम को मैं क्या कहूँ, हे भगवान मैं इस प्रेम को मैं क्या करूँ, इस प्रेम को धिक्कार है ऐसे प्रेम को। फिर है अस्थि चर्म देह में तामे ऐसी प्रीत, अस्थि चर्म में देह यह तो सो ऐसी प्रीत, नेक जो होत राम से तो काहे भवभीत। यानी अर्थात मेरे इस हाड़ मांस के प्रति जितनी तुम्हारी आसक्ति है, यानी कौन कौन कहता है, रत्नावली जी कहती हैं कि मेरी इस हाड़ मांस के प्रति जितनी तुम्हारी आसक्ति है उसकी आधी अगर प्रभु से होती तो तुम्हारा जीवन संवर गया होता। रत्नावली Tulsidas जी के से कहती हैं और Tulsidas जी एकदम सन्न रह गए, एकदम शांत। फिर क्या, अर्थात पत्नी के उद्देश्य से गोस्वामी जी की आंखें खुल गईं। गोस्वामी जी की आंखें खुल गई और विरक्त होकर गोस्वामी जी प्रयाग, काशी, चित्रकूट, अयोध्या आदि तीर्थ स्थानों पर गए, यानी वहाँ पर गए। संवत 1631 ईस्वी में रामचरितमानस की रचना की। तो Tulsidas जी ने रामचरितमानस की रचना की। अब दोस्तों रचना भी आ सकता है कि Tulsidas की रचना का एक नाम लिखिए तो रामचरितमानस, या आप पूछ सकते हैं रामचरितमानस की किसने लिखा तो Tulsidas, ठीक है। Tulsidas ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में यानी लास्ट दिन में क्या बताया, एक काशी आ गए। वहाँ दोस्तों बताया जाता है कि वहाँ जो मरता है वो स्वर्ग जाता है, पता नहीं। फिर काशी में आ गए। संवत 1680 में इनका निधन हो गया, यानी इनकी मृत्यु हो गई। इनकी रचनाएं क्या हैं दोस्तों, इनकी रचनाएं लिखना पड़ेगा आपको। एक नंबर आपको पाना है अगर तो इनका एक रचना लिखना पड़ेगा, या आप एक दो कुछ भी लिख दीजिए, एक लिखिए, दो लिखिए, तीन लिखिए, इसको का, लेकिन उसका एक ही नंबर मिलेगा, ठीक है। रामचरितमानस, वैभव रामायण, जानकी मंगल, विनय पत्रिका, गीतावली, दोहावली, कवितावली और आदि, वो आप लिख दी सकते हैं। विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, शब्दावली, रामलला नाचो।
साहित्य में स्थान देख लेते हैं दोस्तों। Tulsidas हिंदी साहित्य के अद्वितीय कवि हैं, यानी यूनिक, अद्वितीय, यानी अद्वितीय का मतलब दोस्तों ये अद्वितीय कवि हैं, यानी कोई अगला तो इस कवि नहीं है, ये उनमें से एक है, अद्वितीय कवि हैं। Tulsidas जी भक्ति, समाज सुधारक, दार्शनिक, उपदेशक, लोकनायक, युग दृष्टि हैं। अन्य कोई कवि इनकी समानता नहीं ले सकता, इनकी बराबरी नहीं कर सकता। अब जो संक्षिप्त परिचय है, आपको मेन क्या करना है कि आपको पहले इनको याद करना है, उनका तुलसी का नाम तो याद ही रहेगा, उनका जन्म याद करना है, स्थान याद करना है, उनकी मृत्यु कब हुई थी, कहाँ हुई थी, उनके माता पिता का नाम याद करना है, उनके पत्नी का नाम याद करना है और उनकी भक्ति वृत्त जो भी होगा ये मेन मेन याद करना है। तो यानी Tulsidas का जन्म 1532 ईस्वी में राजापुर गांव में हुई थी। अब इनकी मृत्यु 1623 ईस्वी में काशी में हुआ था। इनके माता का नाम हुलसी था और पिता का नाम आत्माराम दुबे, ठीक है। और पत्नी क्या थी तो आप जानती हो, रत्नावली। और भक्ति इनकी क्या थी दोस्तों, ये इनकी राम की भक्ति थी, ठीक है, राम की भक्ति थी। तो दोस्तों अगर वीडियो को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। इस वीडियो का टारगेट है दोस्तों 2K like, ठीक है। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सोचिए मत, कर लीजिए। और इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।